ओके सो गुडिनिंग एवरिवन गुडिनिंग कैसे हो बच्छों एकदम ठीको फिट फाइन मॉलेकुलर पे हम लोग एकदम लास्ट वाले पार्ट में आज पहुंच रहे हैं और काफी अच्छा रहा ये पूरा चाप्टर और लास्ट में दो तीन टॉपिक हैं फर एक्जाम मॉलेकिलर बेसिस correct और इस chapter को तुमको कभी बढ़ा हो न अभी बी कि ये इस चाप्टर का मतलब हुआ दे ने से आलेड करहें रही तो ये एक सारा septem कैसे चल रहा पहली बात ये बिलकुल क्लिए राद कर लो है तो तो सेंट्रल डूगमा में DNA से RNA, RNA से प्रोटीन की पूरी बात की जा रही है. First thing, second जो फंडा है यहां पर बच्छों, उसमें आपको क्या समझना है? और यह important है. मैं live हूँ ना शायद? ओके. तो इस बात को भी समझेंगे second funday में. बस एक बिनट मैं देखता हूँ. हाँ, शायद मैं live हूँ. ओके, मेरी voice proper आ रही है ना सारे बच्छों को. चलो एक बार चेक कर लेते हैं, फिर start करेंगे. Yes, we are live. So, basically इस बात को समझेंगे. Central Dogma को हमें समझना है, पहली बात तो ये चीज़ याद कर लो, सारे बच्छे. बिल्कुल clear form में. और Central Dogma, अगर तुमने समझ लिया, मेरी बात को समझो. Central Dogma, अगर तुमने धंक से समझ लिया, तो DNA से RNA funda समझ गये तुम. DNA से RNA के बाद, RNA से फिर फाइनली प्रोटीन की बात कर लेंगे. तो replication, DNA से DNA, फिर replication के बाद, जो है DNA से RNA transcription और RNA से फिर protein के फॉर्म में, amino acid के collection के फॉर्म में, आपने क्या याद किया? Translation के बात करने. तो ये तीन टर्म तो तुमको समझने हैं, तीन के process along with their structures. For example, मैं DNA की बात करूं, तो DNA का proper double helical structure समझना है, बच्चों. और उसका chemical structure exactly कैसा होता है, वो भी समझना है. तो ये दोजों शीज़ों को parallel में याद करेंगे. First thing, second जो funda तुम्हें समझना है, जो RNA बनेंगे, वो किस process से बन रहे हैं, तो जो transcription की बात है, फिर transcription में, eukaryotic में, post-transcriptional modification की बात की इस chapter में. तो RNA में वो splicing, capping, tailing, ये सब कुछ चीज़ें तुमको वहाँ पर समझनी होगी. अच्छा, अगर ये भी समझ लिया, तो parallel में फिर हमें RNA के different types को समझना है, tRNA, rRNA, mRNA, इन सब के बारे में ढंक से समझना है, इनका structure समझना है, concept को समझना है. बाद में, ये बहुत छोटा सा फंडा है, इस बात को आप लोग समझो, कि हमारी body में जो protein बनते हैं, वो protein amino acid के collection से बनते हैं, तो translation is a process of, collection of, ये जो polymerization है न, amino acid का polymerization होता है, that is called as translation, ना कि protein का ने synthesis, वो सिर्फ collect करता है, polymerize करता है, तो ये concept NCID में भी mention है, और इसको धंक से य समझ लिया, फिर अगला जो topic आप समझोगे, वो क्या topic मिलेगा आपको, बहुत clear form में इस बात को याद कर ले, उस topic में आपको, लैक ओपर on और इन सब के बारे में आपको समझना है, बातों को समझ रहे हैं, लैक ओपर on के बारे में समझना है, और भी कई concept हैं आपर, लैक पर उसी की बात कर दे वाले हैं, systematic ताकि हर question, हर topic एक बार अच्छे से revise हो जए, चले फिर शुरुआत करें चीजों की, बिल्कुर बढ़े हैं से, और जो बच्चे मुझे जानते हैं, wonderful, और जो बच्चे नहीं जान रहे हैं, मैं उनके लिए बता दू, my name is अन्राग तिवा और आपको अनकाडमी पर, plus classes में, बहुत सी special classes और plus classes में आपको biology पढ़ाता हूं, और बाकी चीज़ें तो आपको अलड़ी पता ही हैं, मेरे बारे में, yes or no, ठीक है, चलो, फिर आगे की कहानिया स्टार्ट करते हैं, systematic form में, और I think सारे बच्चों को, बाकी, आचा, हाँ, य जरा सा भी doubt है तुमको, तो मेरा course join कर लो, classes daily होंगी, morning में होंगी, तुम recorded भी देख सकते हो, live भी देख सकते हो, live में फाइदा ये हो जाएगा कि तुम अपने unlimited doubt पूच सकते हो, हाड़ा की हर तीन lecture के बाद doubt session अलग से ही होता है हमारा, उस दिन कोई पढ़ाई नहीं होती, doubt session होगा, testing होगी हर chapter के complete होने के बाद और जैसे ही सारे chapter complete हो जाएंगे, एक mega test भी होगा, mega quiz भी होगा, तो live देख सकते हो, recorded देख सकते हो, तुम्हारे doubt solve हो जाते हैं यहाँ पर, और कुछ भी नहीं करना तुमको unacademy learning app डाउनलोड करनी है, play store से, और वहाँ से डाउनलोड करने के बाद, अपना target select करना है, neat UG, neat UG जैसे ही target select करोगे बचो, वहाँ पर तुमको करना क्या है, फिर subscription पर click करेंगे, और subscription में जाने के बाद, तुमको दो options अब दिखाई देंगे, एक option plus का और एक option iconic का, अगर plus लेना चाहते हो, तो उसमें यह सारी चीज़ें मिल रही ह तो एक personal coach मिल जाएगा, एक test analysis के form में चीज़ें मिल जाएगी, वो तुम्हारी study planning में help करेगा, बहुत सी ऐसी चीज़ें तुमको मिल जाएगी, fees wise आप जैसे ही subscription पर click करते हो, तो तुमको 6 months का जो subscription course है, that will be 28,000 बट इतना नहीं देना तुमको, तुम मेरा code यूज कर लेना और इससे तुमको क्या benefit मिल जाएगा, कि तुमको 10% का off मिल जाएगा, तो ये मेरा code क्या है, referral code क्या है, 80 sir, तो ये referral code यूज कर लेगा, this is code, या नीचे भी लिखा हुए वैसे तो, तो ये code यूज करने से तुमारे 6 months की जो fees है, वो 28 से 25,000 हो जाएगी, 1 year की fees 34,000, 650 हो रौंड, 2000 रौंड पढ़ते हैं, 2100 रौंड पढ़ रहा है आपको, तीनों subject और तुमारे पास top 50 educators हैं, जिनसे तुम अपनी पढ़ाई कर सकते हो, this is the best part, साथ-साथ में, अगर तुम आइकॉनिक लेना चाहते हो, तो तुमारे पास per month, 6 month का अगर तुम आइकॉनिक लेते ह तो आपकी speed boost हो जाती है, in fact जो technical चीजें बोली जाती है, कि 3 times success ratio बढ़ जाता है, जब कोई बच्चा, iconic subscription लेता है, क्योंकि ये guidance में proper कर रहा है, तो जल्दी से आजाओ जो बच्चे अभी भी नहीं है, क्योंकि you have like November, December, January, February, March, April, ये 6 महीने तुमको एक life changing opportunity के form में भी convert कर स सकते हो, क्योंकि YouTube पर तो कई बार चीजें doubt रह जाती है, कई बार सब चीजें रह जाती है, करवाना यहां पर भी सब कुछ होता है, but the thing is, वहां पर आपको doubt, session, test, ये सब कुछ अलग से मिल जाता है, these are the benefits जो आपको plus या फिर iconic subscription देता है, फिलहाल, जो मेरे plus के courses हैं, वहां on academy 80 sir, मेरा नाम जो है, उसी को short में, तो on academy 80 sir के साथ में, तो चीजों को शुरू करते हैं, बहुत systematic और आज इस chapter के हर question, हर line पर एक बार discussion जरूर करेंगे, चलो भई, कल 145 तक I think कर लिया था, तो आज 146 से start कर रहे हैं बच्छों, और अच्छे questions हैं, systematic questions हैं, I really want कि हर participation दे आज यहां पर, active participation का मतलब होता है, जैसे ही question देखें तो उसका answer दो, and NCIT सारांस का main target ही यही है, कि हम हर question को refer करेंगे NCIT की book से, तो जितनी हो जाती हैं, हम सारे के सारे, इसमें आज refer करेंगे, अगर simple question है, तो तो तुम directly भी answer, दे सकते हो, चलो शुरू करते हैं, तो च six की बाते ही हैं, हलाके, right, question क्या है, मैं दुबारा पढ़ दू, sickle cell anemia is a classical example of, बहुत प्यारा सा simple सा question है, और NCIT की line भी है, classical example of, point mutation is a change in a single base sphere, in the gene for beta globin chain, that result in a chain in amino acid residues, to sickle cell anemia, ठीक है, तो this is, answer will be what, बच्चों, अब उसमें भी sickle cell anemia, किसका example होगे है, कहां पर point mutation, तो वहां पर answer क्या भी आ हुआ, 146 का point mutation, right, done, next question, in sickle cell anemia, which amino acid modify occur, in the beta chain of amino acid, तो आपको पता, alpha chain, beta chain, 2 होती है, beta chain के six position पर, मैंने एक simple trick बताई थी तुमको, good guy converted into bad guy, right, good guy converted into bad guy, तो glutamine converted into, मतलब good guy converted into villain, तो villain for valin, right, ऐसे याद करेंगे, तो g for good guy and g for glutamine, right, तो good guy converted into villain, तो glutamine converted into valin, right, तो यह word याद रखेंगे, GAG, है ना, converted into GUG, right, तो यह किसका है glutamine और यह किसका हो गया GUG valin, तो यह चीज़ें आपके NCRT में directly mention है, glutamine to valin, right, यहाँ पर देखो, glutamine to valin, बहुत clear उसमें हैं, चीज़ों को याद रखेंगे, तो glutamine, ठीक है कहानिया clear, तो 147 में आपको क्या मिल गया, done है, answer बिल्कुल ठीक, 147 की बातें हम बिल्कुल clear form में समझ पा रहे हैं, next, tRNA is earlier called as, tRNA को पहले क्या बोलते थे, है न, यह थोड़ा सा नीचे जाना पड़ेगा, इसके लिए हला कि, थोड़ा सा नीचे जाना पड़ेगा, and tRNA, क्या वोड यूज किया, बातें समझ पा रहे हैं, तो यहाँ पर कहानिया आपको बिल्कुल clear form में 148 की बात कर रहे हैं, बच्छों, 148, right, on 148 में, यहाँ पर earlier known as, देखों यहाँ पर, he postulated the presence of adapter molecule that would one hand read the code and other hand would bind to a specific that tRNA ने then known before the genetic code was postulated, तो पहले क्या बोला जाता था इसको soluble RNA, ठीक है, बात में इसका नाम adopter molecule दे दिया गया, तो answer क्या हो गया, यहाँ पर बच्छों, 148, not a, not adopter, earlier word used किया है, तो you have to answer the like soluble RNA, right, before the like discovery of this genetic code, right, छोटी-छोटी बातों को याद रखेंगे, automatic हमारे concept clear होंगे, NCRD अच्छी है, तो सब कुछ अच्छा है, right, next thing, question है, यहाँ पर, 149, the initiation of translation process, specific tRNAs involved are known as, अच्छा question, for initiation of translation process, specific tRNA जो involved होता है, उसको क्या बोलते हैं, है ना, तो यहाँ पर एक छोटी से line दे रखी है, यहाँ पर, question number हमारा 149 की बात कर रहे है, 149, right, और 149 में आप एक चीज़ देखो, है ना, यह involved is known as helper है, या sister है, या फिर initiator है, या फिर terminator है, तो यहाँ पर answer क्या हो गया, for initiation, there is another specific tRNA that is referred to as initiation, right, initiation, tRNA के form में आपको यहाँ पर याद रखना है, मेरे just ऊपर आपको सर के ऊपर दिख रहा होगा, है ना, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल clear है, easy, बहुत simple, बहुत simple, तुम सब लोग solve कर सकते हो, अगर NCIT को बहतरी इन तरीके से करो, हो, तो मुझे नहीं लगता कि किसी बच्चे के जरा से भी number कम आएंगे, एक छोड़ा सा structure तुम्हारे screen को आशो हो रहा है, हला कि, है ना, and the best part, यह important है कि यहाँ पर एक figure दिया हुआ है, 150, 151 की बात ही कर रहे हैं, right, तो यहाँ पर छोटा सा, simple सा structure है और यह bead-like को structure दिया हुआ है, अब smartness तुम्हारी यह है कि तुम बताओ कि यह picture क्या है exactly, तो picture is taken using, किसकी help से, कौन सा microscope, phase contrast microscope, electron microscope, bright field microscope या फिर fluorescence microscope, ऐसे randomly मैंने options दे दिये हैं, बट answer हमारा क्या आजाएगा, तो yes, wonderful, 150 का B option, very good, बहुत अच्छे, अनुशका शर्मा, चल, next question, 151, 151, the picture shows characteristic coiling of DNA known as, इस पूरे में एक characteristic coiling show की गई है, bead on string word used किया था, bead on string के form, 151 की बात कर रहे, बाते समझ में आगे, bead on string, this is known as bead, मतलब nucleosome on string, तो string हमारा DNA and collectively, nucleosome और यह nucleosome कहां पर मिलता है, chromatin तो यह word याद रखेंगे, बिलकुल clear form में, bead on string जब भी word use हो जाए, तो preference chromatin को देंगे और अगर वो नहीं option में है तो nucleosome को देंगे, इस बात को याद रखेंगे सारे बच्चे, बहुत छोटी छोटी बाते हैं जो NCRT में directly दी हुई है, चलो अगला question, एक standard word है और यह मेरा बहुत favorite sentence है, क्योंकि कई बार बच्चों को इसका मतलब गलत तरीके से याद होता है, process of polymerization of amino acid, अभी अभी word use किया था तुमसे, to polypeptide, polymerization मतलब एक amino acid को दूसरे के साथ जोड़ना, दूसरे को तीसरे के साथ जोड़ना, like that, तो this process of polymerization of amino acid to polypeptide is known as, is known as, बहुत ही simple सा question, है न, बहुत ही simple सा question, तो 152 आपके सामने हैं हाला की, अगला ही question, process of polymerization of amino acid to form a polypeptide is known as, translation, ठीक है न, क्या बोला, translation, बचों, चीजों को बिलकुल clear रखेंगे, हर language को as it is याद कर लेंगे, NCRT याद करने का दो फायदा, आपके concept clear होते हैं, NCRT अपने आप में खुद बहुत अच्छी book है, बहुत ही conceptual book है, और हमारी तो Bible है, गीता है, कुरान है, हमारी सब कुछ है NCRT, first thing, and साथ-साथ में, आपको सोचना नहीं पड़ता exam में, आपका time बचता है, जहाँ आप concept लगाने लगे, सोचने लगे, दिमाग लगाने लगे, जादा, वही confusion होती है, और वहाँ एक दो negative हो जाते हैं, additional, जो होने थे उससे जादा हो जाते हैं, as it is, याद करने से फाइदा क्या होगा आपका, कि आप direct answer को hit करेंगे, और आपके negative नहीं होगे, यह सबसे बड़ी, अच्छी बात आपको मिल जाएगे, चलो, तो यहाँ पर answer क्या होगा, मैंने star भी लगाया, तो please को याद भी करेंगे, translation, right, 153, charging of tRNA is known as, tRNA के साथ में ATP को bind करवा देना, ताकि वो कलको amino acid उसके साथ में bind कर दे, this is known as charging of tRNA, मेरे बच्चों, and this term is given here, charging of tRNA, या इसको क्या बोला, amino acylation of tRNA, ने, word क्या यूज़ कर रहे हैं, तो आपको जब भी translation का भी word मिल जाया, तो सबसे पहले step क्या होता है, मैंने कल जो NCRT अभ्यास वाली series है, उसमें भी बताया था, तो charging of tRNA, and या फिर amino acylation, यह first step है, किसी भी translation का, बातें समझ पा रहे हैं, तो this is 153, बातें समझ में थोड़ी थोड़ी आ रहे हैं, सारे बच्चों को clear form में, चलो, तो 153 का answer क्या हुआ है, amino acylation, right, amino acylation, बिल्कुल clear, अच्छा जी, बहुत बढ़े हैं, अगली कहानिया, 154, tRNA for serine, beer, anticodon, अगर serine है, तो अब आपको समझना क्या है, कि serine का, जो anticodon के form में, यह na, यह tRNA है, और यहाँ पर अगर उपर serine है, जहाँ पर amino acid bind करता है, 154 की बात करें न, तो इसके नीचे यहाँ पर anticodon क्या होगा, बहुत clear सी बात, तो anticodon बच्चा क्या होता है, यहाँ पर, इस बात को याद रखेंगे, serine क्या है, A, अगर आपको याद करना पड़ेगा, यह बच्चों, यह सारा याद करना पड़ेगा, A, G, U, यह serine, और इसका anticodon क्या हो जाएगा, A का क्या होता है, U, इसका क्या, C, G का, और इसका A, that's it, yes, तो answer यहाँ पर हमारे पास मिल रहा है, 154 का maximum बच्चों का बहुत अच्छे से correct answer आ रहा है, and this is the best part, आपको कुछ नहीं करना, यह codon वाली जो table है, हलाकी उपर चली गई, इस table को थोड़ा सा दिमाग लगा कर तो याद करना पड़ेगा, थोड़ा सा दिमाग लगा कर, याद करना पड़ेगा, थोड़ा slow जा रहा है क्या, आभी न, यहाँ दिख रहे ही सब कुछ चीज़ें, बिल्कुल clear form में, ठीक है, यह सब देख रहे हैं, यह सब word याद करने ही पड़ेगा हाँ यह जरूर याद रखना कि इससे questions बन जाते हैं यह फस्ट position है यह बीच वाली second position हमेशा बीच वाली मान लो मैंने लिखा क्या ए यू जी तो यह जो है वो यहां लिखा होना चाहिए देखो यहां पर है न ए वाला और इन दोनों के corresponding में जी यहां है तो यह AUG आपको हमेशा यहां मिलेगा यह find out करने के तरीके हैं जो आपको specially याद रखना पड़ेगा ठीक है चलो थोड़ा सा नीचे इसको भी लेकर लेकर चलते हैं जहां थे वहीं पर चालो तो इस इट विल भी लाइक UCA याद रखेंगे अचा एक छोड़ा सा क्वेश्चन है और बड़ा प्याला सा क्वेश्चन है हाला की structure of TR ने resemble with which leaf यह plant की leaf है और आप इस बात को प्रॉपर याद रखेंगे इस तरह की leaf होती है आप निट पर काथ सर्च करना गूगल पर सर्च करना क्लोवर लीफ प्लांट ऐसे करके तो आपको उसकी leaf इस तरह की दिखाई देगे समझ रहे हैं और यह भी कुछ ऐसा सही होता है यह यहां पर ऐसा ठीक है फिर यहां पर फिर इधर भी ऐसा तो बिल्कुल वैसा सही दिखाई रखना होगा और अगर तुम्हारे लिए नया वर्ड है तो सीख लो अधर वाइस बहुत कॉमन सा वर्ड है बच्छों रइट यह बात करें ना ट्यार ने यह दिस वन यह बहुत इंपोर्टेंट वर्ड है यह देखो यहां पर लोवर लीफ लिखा हुए बच्छों यह दि बोला जाये तो ट्यार ने का कॉम्पक्त मॉलेक्वल दे लुक लाइक इन्वर्टेड एल तो अक्शुल स्ट्रॉक्छर इन्वर्टेड है बट हम जब बात करें 2D की 2D 2-Dimensional है ना तो लेको सेकंडरी स्ट्रॉक्छर ऑफ ट्यार ने हाज बिन डिपक्टेड दाट लुक् लाइक क्लोवर लीफ इग्जक्ट वर्ड याद रखेंगे NCRD में जो भी चीज़ें लिखी हुई है तो आंसर विल भी 155 का बिलकुल क्लियर D वेरी गुड राइबोजोम आर दे सेलूलर फैक्टरी फॉर दे संसेस ओफ यह बच्पन से पढ़ते आ रहे हैं कि राइबोज राइबोजाइम का नाम क्या है राइबोजाइम क्या है राइबोजाइम किस से बना है और बैक्टिडिया में यह कौन सा राइबोजाइम होता है तो यहां पर आपके लाइन दे रखी है मिल जाओ भई 157 यह दिस वन चीज़ें को याद रखें तो वैसे तो यहां लिख रखा है सेलुलर फैक्टरी रिस्पॉंसिबल फॉर सेंसिसस अफ प्रोटीन इस राइबोजोम यह तुम्हारा कॉश्चन 156 का अंसर आगया है यहां पर यह 156 NCRT में मार्क कर लो अभी के अभी और मेरे कॉश्चन को मार्क कर दिया करो जो तुमको ना आते हों सारे करोगे तो सारी हालाइट हो जाएंगे यह 157 है राइबोजोम और सबको पता है अंजाइम की तरह भी काम आता है और बैक्टिरिया में 23S आर आरने है तो ऐसे स्वेटबर्ग यूनिट वाली बाते हो रही है राइबोजोमल के फार्म में है ना इस दा एंजाइम राइबोजाइम ठीक है न ठीक है चलो कल से हम लोग प्रॉपर NCRT सारांस को और प्रॉपर जो हमारी दूसरी सीरीज है उसका मैंने नाम चेंज किया है वर्क बुक क्याना NCRT वैलोजी वर्क बुक वो ज्यादा ऑथेंटिक फॉर्म में लग रही थी मुझे लगा कि बच्चों को समझ में नहीं आ र बात वही है content वही है और एक छोड़ी सी चीज कितने बच्चे यहाँ पर हैं who are willing जैसे ही हम इस question को खतम करेंगे तो unacademy की जो app है उसके थ्रू आप quiz देना चाहते quiz यह same chapter का quiz ज्यादा नहीं 20-30 questions करूंगा इससे ज्यादा नहीं but I want 30 questions करते हैं 30 questions करते हैं और इसी chapter का कौन कौन बच्चे इंट्रस्टेड हैं just after this यह 195 questions इसमें है around 50 questions तो कौन-कौन बच्चे इंट्रस्टेड है quiz में ठीक है तो जो ready है you can type it as ready sir या I am ready ready word use करूं मुझे भी पता शले और मैं just after this यह जो practice है इसके बाद हम लोग quiz करेंगे molecular basis of inheritance की unacademy app पर and I am hoping कि सारे बच्चों को प नहां डालना है है ना चलो wonderful बहुत अच्छे बहुत अच्छे काफी बच्चों का मी है एक दो बच्चे बोल रहें ना तो हम majority की तरफ जाएंगे चलो 158 की बात कर रहें 158 additional sequence of mRNA referred to as referred to as additional sequence of mRNA which is not translated जो translate ही नहीं होता तो मेरे बच्चों इस बात को याद रखेंगे this is called as utr utr is what untranslated reason untranslated reason जो चीज translate ही नहीं होई तो मेरी बात को याद रखो start codon से पहले का मामला और stop codon के बाद का मामला यह तो कभी translate नहीं होता translate तो सिर्फ start से होकर just before the stop यह सिर्फ इतना ही translate होता है जिसको structural gene बोला करते थे याद आया तो इसके पहले का और इसके बाद का is called as utr untranslated reason बहुत simple सा question है तो आप utr लेख सकते हो है untranslated reason 158 answer will be what d in eukaryot which of the following mechanism is not correct in terms of regulation of gene expression in eukaryot eukaryot में इन में से क्या correct नहीं है transcription splicing transport of mrna from cytoplasm to nucleus and translation 159 की बात कर रहे है regulation of genes related बात करें regulation of gene की बात करें देखो बहुत सीधी सी बात है transcription होता है splicing होती है eukaryot में इसको तो नहीं करेंगे translation भी होता है but transport of mrna from cytoplasm to nucleus no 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 nucleus to cytoplasm तो this will be the wrong statement this will be the wrong statement ठीक है न तो यह wrong है 159 का C wonderful बच्चों यहां NCIT में बहुत बढ़ियां से mention कर रखा है यह देखो regulation में transport of mrna from nucleus to cytoplasm बस आपको यह confuse नहीं करना था हाला कि जो options से बहुत clear थे इसलिए हमको eliminate करने में आसानी हुई वरना आप गलती कर सकते थे तो try to like find out this thing nucleus से directly cytoplasm में transfer होना उस time भी हम gene regulation कर सकते हैं ठीक है बिल्कुल clear चलो 160 यह आपके lack of iron से थोड़ी सी बाते मैंने चुराई हैं क्या है वो beta galactosidase is synthesized in ecoli to catalyze hydrolysis off तो beta galactosidase किसको तोड़ता मरोड़ता है है ना और किसमे convert कर देता है तो एक option तो glucose है तो glucose जहां जहां मैं इसको उड़ा दूँ क्या मैं बड़ा इस मामले में clear हूँ कि मैं tension नहीं रखना चाहता एक जगा glucose मिल गया चाहँ यह देखें क्या क्या सर्च करें पता लगाएं कि beta galactosidase exactly करता क्या है यहां पर एक छोड़ी सी बात दे रखी है beta galactosidase और it is used to catalyze the hydrolysis of disaccharide that is lactose into galactose and glucose यहां पर आपको options मिल रहे है yes or no सीधी से line आपको line page number भी मैं बता दू page number अरे आप दिखी नहीं रहे है वोपर जाना कोड़ेगा नीचे जाते हैं तो page number is 116 बच्छों है na page number 116 highlight कर लो अगर कभी confusion है हाला कि question बहुत simple है बट NCID का है तो NCID की जो भी चीज़े है वो important है तो lactose को galactose और glucose में convert कर देगा बाते हैं समझ में आये बिल्कुल clear तो answer will be देखो एक होता है हमें पता है concept से एक होता है काद mistake हो जाती है गलती से mistake चल लाक अपरॉन पहली बार बताने वाले कौन देखो क्रिक साब तो अपने DNA में उल्जे रह गए तो देख लें कौन थे exactly 161 तो लाक अपरॉन की ही बात करेंगे है ना कहां गये भाई तुम इधर ही कहीं शिप गया है थोड़ा नीशे लाक अपरॉन इलूसिडेशन ऑफ लाक अपरॉन वहाज और रिजल्ट आफ ट्लोज असोशिएशन तो जैकॉब आंड मोनाड अब question यह भी बन सकता है कि जैकॉब कौन थे तो जैनेसिस्ट थे और जोब्यॐ भाईयोअ के इंदोनों को आपको यादतना है और graders for a cruel ये भी अदकर है नियो जींवन जीन वाले तो यह ej का मैं मुनाइड की बात आप नो नहीं कर ली 161 का B option wonderful बहुत बढ़े बहुत बढ़े और 195 तक हम जाएंगे और इसके बाद आपका एक quiz भी करेंगे 30 questions का तो have patience और मजा आएगा 162 और top 10 बच्चे जो भी है उसमें उसके लिए fight करेंगे ठीक है चाल polycystronic structural gene is regulated by a common promoter and regulator gene in bacteria and common it is known as the polycystronic gene है यह सिर्फ bacteria में होता है monocytronic eukaryotes 162 की बात कर रहे है and this is known as this term is known as operon है दूने क्या operon क्या है यह देखो line कितनी प्यारी से दे रखी बस आपका आपकी नजर पढ़नी चाहिए polycystronic structural gene is regulated by a common promoter and regulator gene such as such arrangement is very common in bacteria and referred as operon और operon NCIT में नाम दे रखे हैं which are the following is medical in fact NCIT वाली जो दूसरी series होती है मेरी नीट प्रो चैनल पर नीचे description में link है उस पर मैंने question भी कर आया था lack operon और tryptophan operon तो कभी पढ़ा भी होगा इनके नाम भी याद कर लो मेरे बच्चों यह देख रहे हो यह कुछ और operon है for example जैसे यह VAL operon it is valon माइन वस्ट का नाम है है इसे tips पर चीजों को याद रखो कि कितने type के क्या क्या है यहां मिल गया answer आपको operon अब इस operon में i gene का मतलब क्या है 163 का answer 163 बिटा परसो तक आजाएगा podcast दो तीनो चाप्टर का ना दो तीन चाप्टर के podcast आपके पास आजाएंगे so have patience बस इनी सब में लगा हुआ हूँ तुम्ही लोगों के लिए कुछ ना कुछ नई चीज़े निकाल रहा हूँ तो podcast इन तीनो चाप्टर का आजाएगा एक neural control उन्होंने अभी डाला ही नी कुछ-कुछ अटका रखा है इन दोनों का मैंने बना दिया है इस चाप्टर का बनाना है तो ये मैं कल नहीं परसों को कल शाम को record करूँगा इसका बैठ कर और कल से evolution शुरू हो रहा है तुमको पता होना चाहिए कल जो chapter start करेंगे हम तो आई का मतलब क्या हुआ जरा देखें क्या है तो आई का मतलब does not refer to the inducer आई derived from the inhibitor word यहां देख रहा है यहां पर आई is what inhibitor सब कुछ line to line बातें कर रखा है याद रखेंगे तो आई for inhibitor not inducer तो regulatory gene और inhibitory gene inhibitor is also same याद रखेंगे 163 के बाद बच्चों क्या आया बहुत clear बहुत clear 164 164 यहां पर एक diagram है जिसमें वो कुछ आप देखो आप क्या है इसमें तो DNA है RNA है क्या है तो exactly RNA निकल रहा है ना initiation elongation and this अब मुझे बताओ कि इसमें यह D क्या है और 165 में B क्या है यह है यह है बिल्कु ठीक तो B क्या है ब मखन सा question वो क्या बोलते हो तुम लोग मैडम की language में easy peasy question है ऐसे भी बच्चे होते है जल्दी से बताओ जल्दी से बताओ तो yes indicator D क्या है exactly बच्चों D exactly क्या है 164 की बात कर रहे 164 तो yes this is of course DNA helix NCID की diagram की बात कर रहे this is DNA helix है यह D और B क्या है सब को पता है 165 में हां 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 बिल्कु ठीक तो it is what sigma factor sigma factor एक अच्छी चीज बताओ अन-academy की अन-academy के साथ में सारे teachers जो जो आपने नाम सुने है वो धीरे देरे सारे अन-academy के साथ में ही जोड़ रहे है और यह अच्छी चीज है तुम लोगों के लिए तुम लोगों के लिए अच्छी चीज है कि आपको सारी quality education बच्चों एक जगा मिल रहे है अच्छी बात यह कि सिर्फ एक teacher तो है नहीं दो teacher तो है नहीं आप जिसके साथ जाधा comfortable feel करते हो उसके साथ पढ़ से बाइलोजी के कितने अच्छी अच्छी टीचर से आ अलग अलग जगों से जिनका नाम आप सुनते थे बड़े-बड़े इंसिटू उनको मिलेगा बच्छों इसका पूरा फायदा उठाओ और selection दिखाओ selection दिखाओ ठीक हैं 167 आउट ओफ थ्री स्ट्रॉक्ट्ट्रल जीन ZYA जीन S विच गिब्स विच जीन ओफ एकोलाई लाकोपरान गोड़ फॉर पर्मियेस इसमें से कौन सा है जो पर्मियेस कोड़ करत चाहिए तो आपको यह पता होना चाहिए कि Z code for beta galactosidase right और इस बात को समझेंगे beta galactosidase का function भी मैंने बता दिया why code for what permees which increase the permeability of cell to beta galactosidase चाहिए beta galactosidase cell के अंदर जा सके और trans acetilase क्या करता है acetyl group form होता है NCID में नहीं mention है जो कि poison की तरह होता है poison मतलब वो cell के लिए harmful है तो उसको remove करता है तो उसका नाम क्या हो गया यहां पर तो यह आपको trans acetilase वो acetyl group को remove करने में help करता है यह word याद रखेंगे तो यहां पर क्या हो गया परमीज का नाम क्या हो गया why right बाते समझ पा रहे हैं परमीज 167 में यहां पर answer यह repressor protein in lacoperon concept bind with which gene अब जो repressor protein निकल करा है repressor RNA जो था उसने repressor protein लगा है वो किसके साथ में आकर जाकर 168 में जुडता है तो आपको यह चीज वैसे तो पता है कि यह operator होगा बटा आंसर भी देख लेते हैं दिख जा दिख जा बे दिस इस ओपरेटर तो रिप्रेसर जीन कहां से आकर जुड़ा ओपरेटर के साथ में बच्चों जुड़ा हर लाइन को NCID से कंसीडर करते हुए चलोगे कोई ऐसे test series नहीं बनी जो इतनी जादा precise हो NCID से related तो इसका पूरा इस्तमाल करो पूरा फाइदा लो और माल लो तुम अभी आये हो और तुम्हारी 10 मिनट में क्लास है इस कोई बात नहीं इसके recording देख लेना लेकिन याद से recording देखने ना recording देखने में एक problem है बच्चे फिर भूल जाते हैं recording देखने में कई बार बच्चे भूल जाते हैं बट देखना जरूर यह तुम्हारी responsibility है ठीक है चलो अगली बात कर रहा है तो यह O हो गया अच्छा लाक ओपर ओन दा इंडूसर बाइंड विथ inducer किसके साथ में मांड होता है एक छोड़ी सी बात यह भी हम देखने 169 यह सब को पता है तो जो inducer है वो किसके साथ में देख रहे हैं यहां पर प्रबर तो यह जो inducer है यह किसके साथ में repracer के साथ में बाइंड हो गया दिख गया नहीं सब को inducer by linked with what इसके बाद बिटा अभे कौन सा चाप्टर होगा evolution अभी अभी बताया तो go for evolution, evolution चाप्टर बहुत अच्छा है और मैंने तुम लोगों से पहले भी बोला था कि पहले हम लोग क्या करने वाले हैं genetics वाली पूरी unit खतम करेंगे और इसमें अभी tie चल रहा है मैंने एक वो डाला हुआ है क्या पोल डाला हुआ है अपने टेलिग्राम पर and academy 80 सर तो इस पोल में जिसका ज़ादा वो रहेगा दो में competition चल रहा है इसके बाद evolution, ecology शुरू करूँ या फिर animal diversity शुरू करूँ क्योंकि ये दो-तीन unit मैंने करवा दी हैं कौन सी, human physiology करवा दी, plant physiology करवा दी, complete करवा दी NCID सारान्स के फार्म में और ये जनेटिक्स चल रही है तीन hit हैं, इसके बाद जो दो और hit unit हैं जो सबसे ज़्यादा questions आते हैं वो animal diversity है और ecology है तो अब तुम decide करो कि कौन सा चलिए तुमको अगले इस unit के बाद मतलब चार दिन चलाओंगा evolution आज से चार दिन बाद मतलब आज को हटा कर चार दिन बाद evolution चलेगा इतब तक और उसके बाद पांचवे दिन से कौन सा चले ecology unit या फिर animal diversity तुम यहां भी लिख सकते हैं अब वही ना यहां पर भी बहुत से बचे confused मतलब मैं भी तो आप से पूछ के काम करूंगा ना बचो ताकि बच्चों को मेरी कोई problem ना हो हलाकि होगा दोनों ऐसा नहीं कि एक दोनों मैंसे एक ही करवाऊंगा करवाऊंगा दोनों बस preference order पूछ रहा हूं तुमको ठीक है preference order ठीक है चलो तो बात ही करते हैं आगे lack of iron operating ecoli कैसे occasionally या frequently या all time या sometimes बहुत अच्छा वाला question है तो ecoli में lack of iron हमेशा चलता है बच्चों 170 का answer क्या हो गया येस बहुत से बच्चों की ecology आ रहे हैं नहीं बहुत से नहीं यह तो अभे नहीं तीन बार ecology लिख दी ओके तो यहां पर answer क्या हो गया all the time 170 का answer बच्चों all the time 171 जनरली दर regulation of lack of iron by a repressor is referred to as जो lack of iron है वो रिप्रेसर से जब operate होता है या regulate होता है तो उसको हम क्या बोलते हैं ज्यादा वो हो गया तो उसमें repressor protein जाकर attach हो जाएगा now it is called as negative regulation क्या वर्ड यहां पर negative regulation तो यह वर्ड यहां पर लिखा भी हुआ है यह पहली बात तो याद कर लो तो they are they perform all the time यह वर्ड याद रखेंगे बाते समझ में आ रहे हैं यह बात याद रखेंगे यह विल्कुल clear form है और यहीं पर वो भी दिखां है यह this one negative दिख रहा है यह वर्ड याद करेंगे negative regulation तो regulation of lack of iron by repressor is referred as what negative regulation ठीक है positive regulation भी होता है बट normally हम इसको क्या बोलेंगे negative regulation अच्छा तो इसका मतलब हम 171 का क्या लगा सकते है preferred form referred to as तो यह negative preference देंगे not b and c both है ना कि negative और feedback ना अनली negative याद रखेंगे अच्छा जी अगली बात अगली बात अगला question 172 considering the cost of sequencing है ना one अभी human genome पर आ गया one base pair of US dollar three है ना four approximate cost of human genome would be out of है ना यहां पर बताना approximate cost of human genome project अगर एक का कितना है three dollar approximate cost of human genome यहां यहां पर देख भी लेते हैं आपको clear भी हो जाएंगी चीज़ें 9 billion dollar बात है समझ में आरी तो 9 billion dollar की बात करेंगे डन है ना wonderful बहुत बढ़ा human genome project was year long and started from this to this अच्छा question है प्यारा question human genome project was बहुत बहुत अच्छा question बहुत ही अच्छा वाला question चालो try करो 176 यहां पर line दे रखी है कब से start हुआ था launched in 1900 ठीक है बात है simple form में और 13 year चला यह बात भी आपको चलो यहीं कहीं है च्छिप गया but still we know the answer 13 year चला था और यह हमारे पास एक option क्या आगया वाई में 1900 और 13 year चला था तो 176 का यहां पर C option will be there ELSI क्या है ELSI कल ही हमने ओगने question को किया था 177 ethical legal and social issues मान लो किसी ने गलत इस्तिमाल कर लिया आपके इस human genome के knowledge का कि बाई तुमको किस chemical से चक्कर आता है किस chemical से तुम अंधे हो जाते हो किस chemical से तुमारे body माला तुमारे दात गिरने लगते हैं तो क्या पता तुमारे कल toothpaste में जो नहीं आपके toothpaste में नमक है उसकी जगा वो chemical डाल दिया जिसकी वज़ा से हमने coding पढ़ ली थी ना आपकी इस chemical से यह वाला gene खराब हो जाता है जिससे दात उसके कम हो जाते हैं और उसी chemical का एक antidote के form में उन्होंने कुछ भी हो सकता है तो उसका misuse करना शुरू कर दिया तो ethical, legal and social issues से डील करना भी इसका target था पूसे ना कि what are the like goal of this human genome project उससे related ELSI को भी ट्रीट करना ethical, legal and social issues को ठीक है अच्छा यहां C elegans की बात की है यहां पर ऐसे सब कुछ दिया भी हुआ है हलाकि आप पढ़ भी सकते हो राइट यह बहुत बहुत बार question आता है बच्चों उसको जरूर पढ़ना जरूर से जरूर यह Welcome Trust ने इसको start किया था NIH के साथ में है यह completed in 2003 यहां पर ना यह सब चीज़ें आपको याद करना और इसके process यह थे और इसमें यह East artificial film वगरा लगे थे यह सारी बाते यहां दे रखती है यहा क्या है सबको पता है C elegance की बात कर रहें तो नेमा टोड़ा है नॉन पाथोजोनिक नेमा टोड़ा है 178 wonderful बहुत अच्छे और Express Sequence Tag is an approach Practicized in Express Sequence Tag की बात कर रहें तो यह किस चीज में तो आपको पता लगा रहा है कि कितने RNA active है exon intron के form में तो कितने gene RNA में convert होते हैं तो is called as Express Sequence Tag exactly gene to RNA convert होने लाए तो यह किस चीज में use होता है 179 में तो आपको पता है DNA सीजी सी बात 179 गांसर पूछ रहा हूं EST आपके DNA sequencing में ठीक है बिल्कुल क्लियर 179 B wonderful बहुत बढ़ा 180 सिर्फ 1516 question और है the complete genome into coding and non coding sequence यह पता लगाना is called as सबको पता है sequence annotation EST बोलता अगर तो थोड़ा confusion भी होता यार वो था यह था यह था मद यहां तो clear बात बता रखिये क्या sequence annotation आपको पता चल गया NCID में line भी पता है आपको back का full form क्या है बचों it is what bacterial artificial chromosome बिल्कुल clear सी बात है क्या वड़ यूस किया यही पर अभी अभी हम लोगों ने उसको skip करके आगे चले थे bacterial artificial chromosome यहां sequence annotation दिया है यहां express sequence tag दिया हुआ है इस सब कुछ आपको याद रखना है bacterial artificial chromosome बिल्कुल clear सी बात the credit for developing a method for determining of DNA as well as protein sequence किसको गया यह जो DNA sequencing वाला जो method है यह पहली बार किसने पता लगाया बहुत clear form तो Sanger method बोलते हैं 182 की बात करें Sanger ने यह चीजे पता लगई NCRT में सीधे mention है बचो 182 का answer A और इसकी PDF just after this class I'll send at like मेरा telegram channel है और नीचे description box में आपको एक telegram channel भी मिल जाएगा वहां पर भी otherwise मेरे telegram channel पर आपको मिल जाएगा on academy 80 search search on telegram right वहां पर PDF मिल जाएगा okay next in human genome project chromosome कौन सा सबसे सबसे लेट हुआ था तो यह आपको यह वर्ड याद होना चाहिए NCRT में mention है 183 बचों chromosome 1 सबसे लास्ट में हुआ था ठीक है बात यह समझ में आरी 183 कहानिया क्लियर 183 बिल्कुल क्लियर वंड़फल बहुत बढ़िया which in the following is not a silent feature of human genome project पहली बात तो यह बात को याद रखेंगे कि यह data as it is उठाकर आपको NCIT से याद करना है है न as it is 184 की बात करें तो why have fewest gene बिल्कुल ठीक है ओवर 50% of gene discovered are yet to be investigated उनका function ही नहीं पता हमें बिल्कुल ठीक है less than 2% of genome code for protein बिल्कुल ठीक है यह भी बात प्रोमोजों genome contain human इतने million basis ने nucleotide basis की बात नी करें आप देखो धान से 184 की बात करें बचों एक तो यह याद कर लो कि सबसे last में कौन वह हुआ यह वाला दिख गया अगली बात silent feature की बात करें तो human genome contain 3164.7 million basis है यहां पर आपको million basis की बात करें million basis की बात करें तो यहां पर आप इस बात को समझेंगे तो यह यह बात आपकी क्या होगा यह रॉंग तो it is a not a silent feature of human genome project बात है समझ पा रहें बिलकुल क्लियर 184 का a option बिलकुल क्लियर अंडर human genome project scientists have located this 1.4 million location where difference in single DNA basis वाई तुमारे पास क्या है ATGC मेरे पास क्या है ACCC तो हमारे पास T और A का difference है ना single nucleotide पर difference आया SNPs बोला SNPs बोला याद रखेंगे 185 की बात कर रहे हैं single nucleotide polymorphism हम और तुम किसमे difference है single nucleotide में ही difference है हमारे तुमारे ऐसी चीज़ें पता लगाई उनने और ऐसी चीज़ें कहां कितनी बार हो रही है पूरी body में 1.4 million location पर यह changes है हमारे तुम्हारे में जिसकी विज़े से तुम तुम हो मैं मैं हर कोई अपनी तरह अलग-अलग है ना अगला question DNA fingerprinting is based on principle of identifying क्या 186 की बात कर रहे है बच्छों 186 तो repetitive sequence की बात कर रहे हैं पर repetitive sequence of DNA DNA fingerprinting is based on the principle of identifying कौन सा repeated है तुमारे अंदर क्या है मेरे अंदर क्या है दोनों के अंदर matching क्या है repeated क्या है राइट तो 186 में answer आपको याद रखना है बिलकु clear form में और यह आपके NCRT के direct line है चलो आखरी के 18-10 question और है अब 10 तो नहीं है 195 तक है तो 67 question और variation in at genetic level nucleotide is turned as NCRT के line यह तो आप याद कर लोगे single nucleotide यह न देखो repetitive DNA बात नियाद रखने है ठीक है और वो कहां गया polymorphism अला यहीं पर लाइन थी हाँ this one ध्यान से पढ़ेंगे simple term polymorph variation at genetic level ठीक है यह वर्ड याद रखने polymorphism it is what polymorphism 187 if inheritable mutation ध्यान से सम्झेंगे if an inheritable mutation is observed in a population at high frequency it is it referred as एक ऐसा mutation जो एक generation से दूसरे generation में भी ट्रांसफर होड़ा that's why it is called as inheritable और यह एक जो है high frequency में ज्यादा मिल रहा है तो इसका मतलब क्या है it is DNA polymorphism it is what 188 का बच्छों है ना DNA polymorphism right बिल्कुल clear wonderful बहुत बढ़े तो नीचे जो code है यह code आपको मेरे telegram तक भी पहुचाता है आपको 10% off भी दिलाता है plus पर तो telegram तक आपको इसका PDF अभी मैं भेज़ देता हूं ठीक है इस पूरी book का जिसको मैंने highlight किया है along with the questions the technique of was discovered by Alec Jeffrey तो finger printing की बात कर रहें भाई DNA fingerprint की बात कर रहें येस और नो कहां गया Alec Jeffrey भाई साब आप कहां गये यह मैंने शायद miss कर दिया होने तो आप यहीं चाहिए थे चलो हाँ येस मिला ना तो the technique of DNA fingerprint was initially developed by Alec Jeffrey और ये full form भी आप से पूछते हैं VNDRs की ठीक है चलो तो यहां पर आपको DNA fingerprinting याद होना चाहिए A well known technique to amplify a small portion of DNA is known as PCR सबको पता है 190 का क्या 190 का wonderful बहुत अच्छे PCR will be the answer है ना हाला कि तुम्हारी duty क्या है कि हर एक short forms को याद करो कोई बच्चा ऐसा है जिसको short forms की पूरी PDF मिल जाए तो यह रट कर याद कर लेगा अच्छे से हां जी कोई ऐसा बच्चा है यहां पर अगर मैं पूरे NCIT की PDF दे दूँ जिसमें सिर्फ short forms हो तो उसको रट कर याद कर लेगा yes or no हां या ना कोई है ऐसा वी एंटी आर जो है variable number tendon repeats दे वैरियंट साइज कहां से कहां तक वी एंटी आर की बात कर रहें तो इस दे वैरियंट साइज कहां गया मिल जाए करो यार एक बार में यहीं कहीं आपको चीज़ें मिल जाएंगी मिल जाएं तो अच्छी बात हैं हाँ यह मिला ना कैसे नहीं मिलेगा VNTR variant size from point one to 20 KB है ना यह वर्ड याद रखेंगे point one to 20 KB कोई resemblance नहीं है यहाँ पर सिर्फ data तो याद करना पड़े गा 0.1 to 20 KB 191 है ना बाते समझ में आ रही हैं ओके चालो अभी तुम्हें सिक्वेंस को पूरा करो मैं लास्ट में तुम लोगों के लिए बहुत कुछ लाता हूं बहुत कुछ लाता हूं तो इसमें ने फुल फॉर्म वाला सांटिस्ट के नेम वाला डाटा वाले ऐसे सारी चीज़ें करवांगा दोंट वारी कुछ similar dna fingerprinting is obtained for similar dna fingerprinting is obtained for 192 की बात करें 192 अच्छा question तो similar का मतलब monozygotic monozygotic right बहुत simple सी बात है अगला question यह third last question है in dna fingerprinting hybridized strand are detected by जो hybridized strand है उसको आपने कैसे चेक किया 193 का आंसर दो बच्छों तो radiometry से या फिर radioscopy से या फिर audio auto radiography से या फिर ये last में हमारे पास scintillation counter होता है wonderful तो answer will be what बिल्कुल common सा auto radiography सबको पता है and under human genome project largest human gene was सबको पता है बता दो तो मज़ा आ जाए जल्दी से बच्छों don't worry बिटा मेरे टेलिग्राम पर यह जो नीशे मेरा code है na 80 sir इसी के आगे आना academy लगा कर अभी join हो जाओ मैं उस पर सारी चीज़ें देजता रहता हूं ठीक है अंडर human genome projector largest known human gene is dystrophin सबको पता है या ना dystrophin right very simple बहुत simple और लास्ट का question ये एक chemical structure है डियर ने का और इसमें ये एक क्या है दिस ये easiest question है आज के लास्ट का और वाइनॉट start with that quiz है ना बच्चों जल्दी से मुझे answer दो और इसके बाद मैं तुमको वो शेयर करता हूं क्या test 30 questions होंगे बच्चों 30 questions होंगे और उस 30 questions की खास बात क्या 30 questions की खास बात क्या कि हर्स question के लिए आपको कितने सीधे सीधे तो यह molecular के form है और यहां पर question total मैंने 30 कर दी है और I want everyone की मैंने quiz भी create कर दी तो चलो शुरू करते हैं इसको yes it is what hydrogen bond actually it is what hydrogen bond बिल्कुल ठीक है यहां इसको मैं आपको यहां लिख भी दूँ I think मुझे लगता इससे तुमको काफी help मिल जाएगी काफी help मिल जाएगी इसका तो answer क्या हो गया बच्छों इसका तो answer यह आपका आगया wait a minute wait a minute इसका तो answer क्या हो गया hydrogen bond now write it down जो code है जल्दी से code डालो और हम लोग 30 questions solve करेंगे और मुझे पता लगाना है कि इन में से जितनी देर मैंने पढ़ाया इन चार दिनों में कितने बच्चे brilliant हैं और इससे तुमको XP point मिलता है तो code for अभी का जो quiz है उसका यह है यह code है quiz का ठीक है तो I want everyone के सारे बच्चे जल्दी से आ जाओ जल्दी से आ जाओ और मैं स्कूस screen भी share कर रहा हूं सारे बच्चों के लिए है न और यह link भी अपने पास आ जाएगा न चलो जल्दी से मैं भेज देता हूं बच्चों को जल्दी से जल्दी से जल्दी से ज्वाइन हो जो जितने मैं समय बच्चे आ सकते हूं इसको मैं share कर रहा हूं सब जगा जल्दी से आ जाओ सारे बच्चे फिर start करते हैं चलो मुझे लगता है सबके पास लगबग शायद पहुँच गया होगा तो मैं इसको connect भी कर लेता हूं क्यों क्या कहते हूं connect भी कर लेता हूं चार बच्चे जॉइन भी हो गया है wonderful बहुत अच्छे चार बच्चे जॉइन भी हो गया है very good very good I want कि सारे बच्चे जुड़ जुड़ जल्दी से जल्दी quiz का code तुम्हारे पास है हाला कि quiz का code है तुम्हारे पास सबसे अच्छी चीज यह है ना तो चलो उसी इसाब से बात करते हैं और जरा मैं देखूं क्या एक मिनट रुकना इसको तो keep कर दें क्योंकि तुम्हें भेजना है और यह वाइजर आ गया letter और इसको मैंने कर दिया allow और इसको कर दिया view और क्या शुरू करें बच्छों चीज़ें शुरू करें हां जी चलो काफी बच्छे ज्वाइन भी हो गया है और quiz start करते हैं बिलकुल quick form है quiz start करते हैं मज़ा आएगा ना 30 questions है enjoy करते हैं और देखते हैं कि कितने questions हम कर पाते हैं और इसका बहुत अच्छा फायदा तुमको बताओं क्या मिलता है इससे तुमको xp points मिलते हैं बच्छो xp points मिलते हैं और यह xp points directly तुम जब भी plus लेते हो न वो तुमारे लिए helpful हो जाता है कि तुमको उतने xp points जितने भी मिले मांदो तुमारे पास 1000 xp points है तो उतने rupees आपके subscription वाले cost से deduct हो जाते हैं तो total 30 questions is there and I want to see everyone की सारे बच्चे जल्दी से जल्दी आजाओ quick form में है ना चालो चालो बहुत बढ़िया तो मेरे पास शुभांकर है यह अपना पुराना बच्चा है अनुष्का है खुशी है अरुन है साहिब है प्रमिती है wonderful बहुत अच्छे very good तो which site of tRNA pairs through hydrogen bond with triplet code on mRNA बहुत अच्छा question interesting and मज़ेदार question अब मैं चाहता हो maximum बच्चे आई है यह code है आपका क्या code is what 794246 इस code से आजाओ जल्दी से आजाओ यह code है बच्चो चलो खुशी अभी टॉप पर है खुशी टॉप पर है very good बहुत ही अच्छे let's see 122 xp points हो गए है खुशी के पास शुब भांकर के पास सिर्फ 2 points कम है खुशी के compare में यह ना the sequence of nucleotide AUGG यह है indicate a segment of यह किस चीज़ का segment है क्या DNA का या RNA का कैसे पता लगाएंगे राइट इस बात को आपको समझना है कि यह अपने आप में एक RNA है बचो यह क्या है अपने आप में C option answer will be what और D option क्यों लगा रहे हो I don't know answer will be what C बिल्कुल clear तो खुशी अभी talk पर है this is the best thing चलो भाई बाकी बच्चे भी अपना दम लगा दो दम लगा जितना लगा सकते हो अच्छे question से in eukaryotic gene coding sequence are called coding sequence को हम क्या बोलते है राइट थोड़ा सा दम और लगाएंगे in eukaryotic gene coding sequence are called as बहुत अच्छा question है right चलो बहुत बढ़िया तो B option maximum चल रहा है और top पर खुशी है और प्रमिती second पर है wonderful बहुत अच्छे impressed impressed खुशी काफी अच्छे gap से है एक diagram है और यह मैंने question आपको class में भी कराया हुआ है अपने special classes में है ना अच्छा question है हलागी यह इसमें ABC क्या है exactly ना यही तो बताना है ABC exactly क्या है सब को पता यार A is his stone है ना और B उसी साब से और C उसी साब से तो answer बिल्कुर ठीक है खुशी को कोई पीछे नहीं कर पा रहा है खुशी प्रमिती और साहिव यह top 3 में बच्चे हैं हमारे पास wonderful बहुत अच्छे बहुत ही अच्छे इन ट्रांस्क्रिप्शिन इन यूकेरियोट्स हेट्रोजीनियस न्यूट्लियर आरेने इस ट्रांस्क्राइब बाई अच्छे न तो मैंने आरेम्टी वाला फॉर्मिला बताया था एम का मतलब आरेने पॉलिमर इस टू आंसर याद रखेंगे न तो आरेम्टी 1,2,3 तो याद रखेंगे 50 बच्चों ने बिलकुर करेक्ट आंसर दिया wonderful तो खुशी है लक्षमी है प्रमिती है साहिब है शाहिब यार थर्ड से फोर्थ पर आ गया थोड़ा सा और दम लगा और खुशी 350 पॉइंट्स के साथ में है आज 30 questions बढ़ियां वाले होने वाले है वाट ड़ज लाक रिफर्स तो इन वाट वी कॉल दा लाक अपराउन इस लाक को लाक अपराउन में लाक का मतलब exactly क्या है बच्चों बहुत अच्छा कॉश्चिन अच्छा जो बच्चे अभ जोड़ जो अभी भी तुम्हारे पास time है अभी भी तुम्हारे पास time है येस तुम अभी भी top 10 में आ सकते हो बच्चों top 10 में आ सकते हो सिर्फ 8th question चल रहा है साथ ही question हुए है अभी ठीक है और 10 minute 12 minute की quiz होती है 20 second की question होते है quick form में करो मजाएगा code क्या है 794246 794246 ठीक है जल्दी से अच्छा question था है और maximum बच्चों ने answer तो सही टिक किया खुशी को कोई पीछे नहीं कर पा रहा है बहुत अच्छे लक्ष्मी है और प्रमिती है ठीक है ये top 3 के हमारे बच्चे है wonderful बहुत अच्छे in prokaryotes gene regulation occur at the level of यह मैंने आपको अल्रीडी बता रखा है कि gene regulation अभी अभी हम लोगों ने questions भी किये थे और कल हम लोगों ने ncrd जो biology workbook है उसमें भी करवाया थे इसको है अगर याद है तो okay सबको बच्चों को 79 परसेंट बच्चों को बिल्कों clear answer है और मुझे सबसे आदा interest आ रहा है लीडर बोड देखने में खुशी टॉप पर है लक्ष्मी प्रमिती साहिव आयूश और ट्राइग करो कि अपने आपको protein synthesis और as start or stop go down बढ़ा कोशन अच्छा बाला कोशन ओके से 44 परसेंट बच्चों ने बिल्कुल ठीक answer किया है और अभी भी खुशी टॉप पर है और हर बार इसके marks बढ़ रहे हैं सबसे अच्छी चीज ये तो खुशी बिटा बहुत अच्छे God bless you इसी तरह लगे रो और बा अपको याद होना चींदा 3 प्राइम या फाइं 5 प्राइम कि अन्टिकोर्ण और लूप ये तो ऐसे ही वर्ड दे रखा है आपकों बाकियों मेग और याद कर लो याद इतना क्या है, simple सा question था, 3' directly याद करो, तो आयूश अनन्द भी top second पर है और लक्षमी third पर है, very good, और top पर तो खुशी ही है, प्रमिती साहिब और, अच्छा, काफी बच्चे हैं, Leading strand during DNA replication is formed, कब, एक होता है leading और एक होता है lagging, तो continuous form में, या short segment के form में, या first या ahead of replication, तो answer A है या B है, जल्दी से बता, चालो बाई, बहुत अच्छे, तो यहाँ पर leading मतलब continuous form में, code आपको मैं दुबारा बता दूं बच्चों, जो बच्चे अभी भी जुड़ना चाहा रहे हैं, unacademy के learning app पर जाओगे, वहाँ पर, जो test वाला portion है, उस पर click करोगे, सबसे नीचे, और वहाँ पर तुमको यह code डालना है, join quiz पर जाओगे, और फिर 794246, यह code डालोगे, यहाँ code मैंने दे रखा है, screen पर, 794246, this is the code, है ना, चलो बहुत अच्छे, very good, ओके, चलो, खुशी अभी टॉप पर है, खुशी को कोई पीछे नहीं कर पा रहा है, आयुश है, लक्षमी है, प्रमिती, साहिब, श्फ्री है, शुभांकर है और हमादरी है, एक assertion reason आया है, इससे डरो मत, assertion reason, बहुत common questions होते हैं, इसको statement की तरह consider किया कर, कि statement 1 सही है, या statement 2 सही है, या दोनों सही है, लेकिन एक दूसरे को explain नहीं कर पा रहे हैं, like that, इस तरह से consider करो उसको, तो तुमारी practice अच्छी हो जाएगे, चलो देख लेते हैं, ओके, तो दोनों statement ठीक थे, बट एक दूसरे को explain नहीं कर पा रहे थे, ठीक है, तो खुशी है, टॉप पर, आयूश, लक्ष्मी, प्रामिती, शुभांकर, साहिब, श्री, हिमादरी, वशीम और सौरब, done, बहुत अच्छे बच्चों, very good, हम लोग आधे रास्ते पहुँच चुके हैं, 15th question हो चुका है, जो बच्चे अभी भी जुड़ना चाह रहे हैं, you can join with this code, यहाँ stream पर दिया हुआ है, मेरे जस्टू पर code है, 794246, क्या, 794246, बहुत easy question, बहुत आसान, याना, बहुत easy and easy question, हाला कि, बहुत easy, wonderful, खुशी अभी टॉप पर है, खुशी को कोई पीछे नहीं कर पा रहा है, याना, ठीक है, done, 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 चलो भाई, अगली बात, question number 16 की बात नहीं करेंगे बच्चों, question number 16, right, अच्छा question और easy question, try करो, ओके, अच्छा और easy question, ओके, तो खुशी अभी टॉप पर है, बस मैं ये चीज़ देख रहा हूँ, और साहिब काफी अच्छा दम लगा रहा है, बच्चे, है ना, लगा रहा है, बहुत अच्छी बात है, ठीक, चलो भाई, और answer बच्चों, यहां नहीं करना, try करो कि answer, यहां पर हमारे पास क्या हुआ, 17th पर आ रहा है, 17th पर आ रहा है, मैं इसको दूसरे फोन में चलाना चाह रहा था, शलो बच्चों, ठीक है, done, okay, चालो जी, चालो, बिल्कुल ठीक, perfect, 18th question पर हम लोग है, और आज top 10 में हमें देखनी ही चीजे न, 18th question पर हैं, और हम लोगों को top 10 में देखना है, कि कहां पर कौन बच्चा कंद एक्सिस्ट कर रहा है, और I think this is properly, clearly visible, I think, right, it is properly visible, यह न, good, wonderful, wonderful, बिल्कुल clear, कितने बच्चे हो तुम लोग, इसमें वैसे as it is तुम नहीं दिखा रहा है, लेकिन हाँ, चीजें clear दिख रहे ही, यहाँ पर question number मैं किस पर पहुँचा हूँ, जो मेरे पास है, यह code यूज कर ले न, बच्चों, यह code यूज कर ले न, ठीक है, यू आर अवे और यू गो अवे इस फॉम में, और यू आर गॉण है, यहाँ पर आपके पास, बी option बिल्कुल clear, 85% बच्चों ने बिल्कुल ठीक answer दिया है, wonderful, तो खुशी अभी top पर है, लक्षमी, आयूस, शाहिब, प्रमिती, शुभांकर, श्री, हिमादुरी, वशीम, सौरव, यह top 10 में अभी बच्चे हैं, और मैं चाहता हूं कि, कुछ और बच्चे अपना दम दिखाएं, अच्छा वाला, question number 20, जो बच्चे अभी अभी आये हैं, मैं उनके लिए बता दूं, बिल्कुल clear form में, की code क्या है, 794246, बच्चो, next question ये है, इस DNA template का, क्या बनेगा RNA के form में न, तो maximum बच्चो ने calculate कर लिया, exam में भी इसी तरह से questions आएंगे, और तुमको 20 seconds में answer देना है, तो खुशी है, आयूश है, साहिब है, लक्षमी, शुभांकर, स्षी, प्रामिती, हिमादरी, और वशीम, और सौरब, बहुत अच्छे, येस, इस थोड़ा सा बड़ा question, हाला कि थोड़ा सा बड़ा question है, बट राई तो करी सकते हैं, ट्राई तो करी सकते हैं, येस और नो, बिलकूर ट्राई कर सकते हैं, बट राई तो कि चलो बट बहुत अच्छे, वंड़फूल, और खुशी साहिब आयूश लक्षमी शुभांकर स्वी, काफी बच्छे हैं, गड़, अच्छा है, और सिर्फ इसके बाद, आठ बच्छों है बच्छों, तो I think तुम लोग प्रॉपर, मोटिवेटेड फॉर्म में लगे होगे इसमें, तो प्रॉसेस इन विच डियने कोड फॉर एमारेने, तो DNA से आरेने की बात कर रहे हैं तो, बहुत बढ़े हैं, अरे, क्या हो गया भाई, काफी बच्छों का गरबड़ हो गया, तो यहां पर बच्छों के थोड़े से नंबर कम जादा हुए हैं, बढ़ ठीक है, अगले वाले में ट्राई करो, राइट, चलो भाई, अगली बात करते हैं, फो वाज़ अवाड़े नोबल प्राई इन फिफ्टी नाइन फॉर इन विट्रो संसेस ऑफ पॉली राइबो नूकलियो टाइड, है ना, तो आपके NCRT में यह चीज़ें दे रखी हैं, है ना, कि ओकोवा हैं या दोनों लोग हैं, कौन बर की बात कर रहें ना, तो आंसर विल भी वाट बोथ, तो खुशी, साहेब और शुभां कर यह बच्चे हमारे टॉप पर हैं, वन्डरफॉल, बहुत अच्छे, वेरी गुड, 24th question, Assertion, Reason का एक बार और, इसके बाद सिर्फ 5-6 question, 6 question और हैं, Assertion, Reason का question है और बहुत simple question है हाला कि है तुमको क्या करना है रोज इस तरह से हम लोग एक बार quiz कर लेंगे और आपकी इस वाने preparation हो जाएगे, जब भी हमें मौका मिलेगा हमें एक quiz कर लिया करेंगे ठीक हैं, जब जब भी मौका मिलेगा, तो खुशी है, श्री है, साहिब है, wonderful, बहुत अच्छे, खुशी टॉपपर है, this is the best thing, ट्रन रिकोगनाईज जो राइबोजोम को किस से रिकोगनाईज करता है, तो टी-सी लूप या डी-सी लूप या अंटी-कोडॉन या ए-ए, आंसर आपको पता है, हाँ जी, बिल्कुल clear form में, श्यालो जी done, बहुत बढ़े हैं, तो आपको आंसर याद हो जाना चाहिए क्या, टी-फाइसी लूप तो पूरा नहीं लिखा था, बट फिर भी आपको याद रखना क्या, टी-फाइसी लूप के थूँ ये अपने आपको रिकोगनाईज करते हैं, तो श्री अभी थर्ड पर है, बहुत है, बहुत ही इसी कोशन आगया यार, बहुत ही इजी कोशन आगया डियन ने कहां खाहां प्रेज़न है, देखते हैं यहाँ पर कुछ बच्चे गलत भी करते हैं तो फिर क्या कहा जाए येस बिल्कुल ठीक है सिर्फ नुकलियस में नहीं ना बच्चे हूँ सब जगा मिलेगा ना सब जगा मिलेगा तो खुशी 1000 प्लस X की पॉइंट है जिसके पास ठीक है अपने घर में भी दिखाया करो कि येस मैं आज की टॉपर थी पापा इस पॉम में मम्मी मैं आज टॉपर थी है ना और यह रेगुलर करो यह चीज बहुत है बहुत इंप्रसिव है राइट अगली बात कर रहे हैं बैक्टरिय फास विद्ट रेडियो अक्तिविटी विद् बोथ इंडियन एंड प्रोटीन इंफेक्ट बैक्टिरियम तो बैक्टिया बिकम रेडियो अक्टिव यहाँ पर आंसर आपको बी आंसर टिक करना था ठी श्री ये कुछ बच्छे हैं वेरी गुड और टॉप 10 में लगे हुए हैं बच्छों बहुत बढ़िया विज दो फॉलिग इस नॉट पार्ट ऑफ ट्रांस्रेप्शिनल यूनिट ये थर्ड लास्ट कॉर्शिन है आज का और आम इगरली वेटिंग के देखते हैं टॉप 3 मे कौन सा बच्छा आता है खुशी न तो काफी अच्छी एक वो बना ली है बागी बच्छों का देखते हैं येस पारफेक्ट बहुत अच्छे बहुत ही अच्छे वहरे गुड है बहुत ही अच्छे विएरे गुड तो grow on a minimal medium unless supplemented with a nutrient is called as is called as अच्छा question है ये question कई बार पूछ लिया गया है जबकि NCRD में नहीं है हाला कि अब नहीं आता है तो अब इस वाले question को particularly याद कर लोगे तो तुम्हारा काम बन जाएगा ठीक है तो लक्ष्मी, खुशी, श्री यहाँ पर कुछ बच्चे हैं जो अच्छा कर रहे हैं और दोनों बच्चों ने लक्ष्मी और खुशी ने लक्ष्मी अभी टॉप पर आ गई है ये देखो तुम और आज का आखरी का question देखो खुशी इतनी देर से टॉप पर थी suddenly लक्ष्मी बहुत अच्छा किया तुम लोगों ने है ना तो maximum बच्चों को बिलकुल clear पता है तो आज की जो टॉप पर है हमारी कौन है फाइनली लक्ष्मी हमारी टॉप पर है जबकि खुशी ने काफी अच्छा जंप किया था लेकिन suddenly लक्ष्मी आई और टॉप कर ले वन्डेफुल बहुत अच्छे तो काफी बच्चे थे है ना मैं इसका screenshot बेज देता हूं है ना इसका screenshot आप लोगों को बेज देता हूं बिलकुल clear form में और मैं चाहता हूं कि सारे बच्चे जो भी मेरे साथ जुड़े हुए है ना जो भी बच्चे जुड़े हुए है यह regularly अपनी त्यारी करें पढ़ाई करते रहें कहने का मतलब यह और खूब hard work करें daily basis पर यह NCID अभ्यास सीरीज होती जिसका मैंने थुड़ा सा नाम change किया है तो PDF आपको इस वाले चैनल पर मिल जाएगी बच्चों किस वाले पर यहां description में इस चैनल का नाम दिया हुआ है आप उसको जाकर एक बार देख लेना and मेरी already plus की series चल रही है traditional off मिल जाएगा ठीक है ना तो चलो God bless you all खूब अच्छे से पढ़ाई करो कल मौनिंग में 9 बजे फिर से special class में मिलेंगे जो बच्चे प्लस करें प्लस पे हैं वो 8 बजे मुझे मुझे मिले body fluid and circulation पढ़ा रहा हूँ प्लस पर human physiology पूरी complete करूँगा बच्छे human physiology पूरी complete करूँगा तो use this code और कोई भी दिक्कत है you can message me call me तुम्हारे पास मेरा number है ठीक है तो bye and good night and God bless you all keep shining